Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले विप्रो शेयर्स के बारे में। एंड विप्रो शेयर्स के बारे में बहुत ही ज़्यादा फोकस बना हुआ था लगातार दो तीन दिन से, तो उस सारी चीज़ के बारे में जानेंगे और समझेंगे विप्रो का ट्रेंड कैसा है, अभी पैसा लगाना चाहिए कि नहीं, या डिक्रीजिंग में है, टारगेट क्या रखे, क्योंकि आपने देखा होगा कि मैंने 450 तक का लिखा है, तो यहाँ पे डिक्रीज होगा कि क्या होगा, ये सारी चीज़ के बारे में बात करेंगे। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरे इंस्टा अकाउंट है जहां पे आपको रील्स अपलोड होती है और बहुत ही इंफॉर्मेटिव रील्स अपलोड होती है, तो please go and follow this page. चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए बात करते हैं अब विप्रो शेयर्स के बारे में। यहाँ पे मेन चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊं, विप्रो अभी के टाइम में यहाँ पे देख सकते फोर हंड्रेड एटी फाइव रुपीज़ पे ट्रेड कर रही है। एंड पक्का बताऊं, ऑप्शन ट्रेडिंग में जो तीन दिन पहले से पैसा लगाए हुए, सॉरी मतलब मंडे को जो पैसा लगा के रखे हुए, मतलब last trading day Friday, of course Friday से जो मंडे को यहाँ पे ग्रो होते हुए दिखा है मार्केट, वो बहुत ही गजब का ग्रो होते हुए दिखा। अभी मैं आप लोग को दिखाता हूँ फाइव डेज पे, तो जो सी में पैसा लगाए हुए उनको तो बहुत मज़ा आ गया होगा। बट आज जो इस तरीके से गिरावट थी वो भी अच्छी खासी थी, 1.79% अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला है। एंड ये गिरावट बनेगी और, और भी नीचे जाएगी, कहाँ तक नीचे जा सकती है ये गिरावट, मेन पॉइंट पे आते हैं। अब गिरावट की बात कर लेते हैं, क्योंकि ज़्यादा इधर उधर की बात करने से अच्छा मेन पॉइंट पे बात करना अच्छा रहता है। यहाँ पे अगर बात करें तो देख सकते हैं फाइव डेज में यहाँ पे एक अच्छा ग्रो किया, फिर उसके बाद यहाँ तक ये पहुंची और फिर उसके बाद एक अच्छा खासा डाउनफॉल होते हुए दिखा यहाँ पे। और ये डाउनफॉल जो अभी यहाँ पे आ, आ चुका है, यहाँ पे 485 पे जो आया है, ये 480 तक और भी डाउन जाएगा। मतलब 480 को जैसे ही ब्रेक करता है 460 तक का ट्रेंड पकड़ने का चांसेस बन सकता है। तो 460 आप रेडी रहिएगा 460 तक फेस करने के लिए, क्योंकि मैं आप लोगों को यहाँ पे एक और चीज़ दिखाऊं वन मंथ पे, तो गूगल में थोड़ा सा नंबर्स का दिक्कत है। यहाँ पे उससे पहले भी ऊपर आई था, आया था, फिर से डाउन गया, तो यहाँ पे एक ये डाउनफॉल होने का पूरा का पूरा चांसेस बनाएगा और ये गिरेगा। इनफैक्ट 450 हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग एरिया है, अगर वो ब्रेक करते हुए दिखता है तो समझिए कि उसके 420 तक का भी आने का चांसेस बनाएगा। बट IT sector है, इनफैक्ट सबको पता है कि IT sector है, तो IT sector में अभी के टाइम में बूमिंग है। बूम होने के चलते तो ये सारा फ्लो हमें देखने को मिल रहा है। तो आपको इस चीज़ को लेके पैनिक भी नहीं रहना और ज़्यादा बेनिफिट मतलब खुश भी मत रहिए, क्योंकि ये ज़्यादा टाइम के लिए बूमिंग नहीं रहेगा। इसके जो तीन फंडामेंटल्स के तरीके से बात करते हैं, यहाँ पे आप लोगों को क्वार्टर थ्री की रिजल्ट आई है, ठीक ठाक है, कोई खास नहीं बोलूँगा कि बहुत ही अद्भुत क्वार्टर थ्री की रिजल्ट आते हुए दिखी है, तो वैसा कोई खास क्वार्टर थ्री की रिजल्ट भी नहीं आते हुए दिखी है। तो जिसके चलते हमें कहीं ना कहीं ये सारी शेयर्स पे दिक्कत होते हुए दिखी है, और जिसके चलते हमें एक ये भी रीज़न है कि जिसके चलते आज हमें डाउनफॉल होते हुए दिखा है, क्योंकि मार्केट में बूम बहुत ज़्यादा कर गई थी और डाउनफॉल होना बनता था यहाँ पे। यहीं पे और सारी चीज़ की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं नंबर्स हमेशा ग्रो ही करते हुए दिखे, ट्रेंड लाइन में अगर बात करें तो हमेशा ग्रो करते हुए दिखे, बीच में थोड़ा मोड़ा उतार चढ़ाव बना है। यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की बात करें ईयरली वाइज में तो हमें हमेशा ग्रोथ देखने को मिली है। ग्रोथ के साइड में मतलब ग्रोथ के साइड में बात करें तो हमेशा एक अपर ट्रेंड को विप्रो ने फॉलो किया है, तो ये सब चीज़ को लेके कभी दिक्कत नहीं देखने को मिली है शेयर्स में। अब बात करते हैं यहाँ पे होल्डिंग्स कैसा बन रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं thirty three point seven nine और यहाँ पे अच्छा खासा लोग अभी के टाइम में मतलब एक अच्छे पॉइंट पे 500 के पॉइंट पे सेल करके निकल चुके हैं। मतलब जो लोग बहुत साल से फंसे हुए थे, मतलब यहाँ पे एक साल, एक साल या मतलब उससे भी ज़्यादा टाइम तक के लिए लोग इसमें फंस गए थे इस शेयर्स में आके, क्योंकि ये ग्रो कर ही नहीं रही थी, लगातार डाउनफॉल दिखा रही थी, तो जिसके चलते लोग पैनिक हुए थे। बट कोई दिक्कत की बात नहीं है, अभी निकल चुके हैं, तो अभी इसीलिए चांसेस रह सकता है कि डाउन आते हुए आपको दिखे, या तो इस एरिया को कंसोलिडेट करते हुए जो आप थंबनेल में टा, ये टारगेट्स देखे हैं, मतलब targets this, this point to this point, तो ये अभी के टाइम में उस रेंज में आपको रहते हुए दिख सकती है, कंसोलिडेट उसी रेंज में करते हुए दिखेगी, क्योंकि अब फिर से अगर 500 ब्रेक करती है तो यहाँ से अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। फिर से मैं जस्ट बोल रहा हूँ 500 ब्रेक करते हुए दिखती है तब बहुत अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। यहाँ पे बात कर लूँ मैं इन्फोसिस की, तो I N F Y, तो यहाँ पे इन्फोसिस की मैं बात करूँ तो इन्फोसिस में भी देख सकते हैं एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला 1.58%। यहाँ पे, यहाँ पे भी एक गजब की तेजी देखने को मिली थी। अब डाउनफॉल है बट कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको जल्दी ही मार्केट एक बेटर मूव दिखाएगा। इनफैक्ट फाइनेंशियल डेटा बहुत ही ज़्यादा वेट कर रहा है, मतलब बजट आने वाला है और फाइनेंशियल डेटा बहुत ही ज़्यादा वेट कर रहा है, क्योंकि ये सारे कंपनी में एक मेजर फोकस बना हुआ है। बट इस बार मेरे, मेरे नज़र से जैसा मैंने एनालाइज किया उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा IT sector के फेवर में उतना नहीं रह सकता है financial data, but all over देखते आगे क्या होता है, क्योंकि हम लोग सिर्फ प्रिडिक्ट कर सकते हैं, आपको तो बाकी चीज़ पता चल ही जाएगा कुछ दिन में। चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड इनफैक्ट मेरे इस अकाउंट को भी फॉलो कर लेना। And one the most important thing मैं आपको बताना चाहूँगा कि this video is just for education purpose, तो अगर पैसा लगा रहे तो एक बार फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं तो एक बार अपने से एनालाइज कर लीजिएगा, क्योंकि पैसा आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए भी और आपका खुद का पैसा आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग यही चाहेंगे कि आपको कभी लॉस ना हो। Thank you, have a nice day guys.